हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम बात करने वाले हैं लेट से अपडेट के एपिसोड 12 में कि Wolverine multiverse of madness में होगा या नहीं। साथ ही साथ फनको टॉय से मिले कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे जो कि हमारी पुरानी Theories को शायद तक सही साबित कर रहा है। प्लस डीसी से भी कई सारे अपडेट्स है जिसमें से Joker की अपडेट सबसे तगड़ी है। So guys, without wasting any more time चलिए डायरेक्ट वीडियो पे आते हैं। सो गाइस, मेन वीडियो पे आने से पहले एक डाउट क्लियर कर देता हूं जो कि हमारे ऑडियंस में से कुछ लोगों ने पूछा था, और वो ये था कि हम फंको टॉयज या लेगो टॉयज पर इतना वीडियो या थ्योरी क्यों बना देते हैं जबकि उनमें से कुछ कुछ चीजें मूवी में होती भी नहीं है। तो बॉस बात यह है कि कोई भी फ्रेंचाइज सिर्फ मूवी से ही नहीं कमाती बल्कि टॉयज मर्चेंडाइज वगैरह से भी कमाती है। एज उनका उसमें कुछ शेयर रहता है तो जो भी प्रॉफिट होता है वो कंपनी और मार्वल या फिर डीसी जो भी उस डील को कर रहे हैं उनको मिल जाता है। तो ऐसे में मार्वल वाले या कोई भी कंपनी जो टॉयज के साथ डील कर रही है और उनसे पैसा कमाने वाली है तो उनको कुछ महीने पहले ही बता देती है कि मूवी में कैरेक्टर्स किस सूट में होने वाले हैं या वो कैसे पिछले वाले से थोड़े से अलग होंगे। प्लस कोई जगह के बारे में बता दिया जाता है जहां पे मेजर बैटल सीन होगा, जैसे कि for example Doctor Strange Multiverse of Madness के लिए यहाँ पे गैगरेंटस वर्सेस डॉक्टर स्ट्रेंज की टोली होने वाली थी, जिसको तो हम लोगों ने ट्रेलर में ही देख लिया और इसका बारे में हम लोगों को टॉय में बहुत पहले ही पता चल चुका था। इसीलिए टॉयज एंड मर्चेंडाइज से मिले इंफॉर्मेशन पे हम वीडियोस बनाते हैं और उसमें से कई बार सब चीज सही भी हो जाता है। बट कभी कभार जब कोई बड़ी प्रोजेक्ट रहती है और वो ऑडियंस को थोड़ा सा मिसलीड करना चाहते हैं ताकि जो मूवी के अंदर सस्पेंस है वो बना रहे, तो वो लोग मूवी से रिलेटेड एक्यूरेटली सब नहीं बताते हैं बट उससे मिलता जुलता रहता है। अब टॉय से हमारे इस वीडियो की शुरुआत हुई है तो सबसे पहले जान लेते हैं थॉर लव एंड थंडर के टॉय से हमें क्या पता चल रहा है, जहां से हमें यह पता चला है कि शायद तक अर्थ में जो न्यू एसगार्ड है वहां पर एक हमला होगा जो कि मोस्ट प्रोबेबली ये मॉन्स्टर करेगा, जिसके साथ शायद तक गौर भी हो सकता है। लेकिन ये पोस्टर हमें एक दूसरे टॉय मर्चेंडाइज के पर भी देखने को मिला है जहां पे गौर वर्सेस माइटी थॉर हो रहा था, तो ऐसा हो सकता है कि ये बस एक शो के लिए है और जो न्यू एसगार्ड में अटैक होगा वहां पर सिर्फ ये मॉन्स्टर करेगा। वैसे भी अगर गौर अर्थ में आ जाता है तो फिर वही सवाल आ जाएगा कि गौर जैसा बंदा अर्थ आया और कोई भी एवेंजर्स या फिर कोई सुपर हीरो वहां पर मदद करने के लिए नहीं आया। सो ऐसा हो सकता है कि अर्थ में जो न्यू एसगार्ड है वहां पर अटैक ये मॉन्स्टर करे और ये मॉन्स्टर और कोई नहीं बल्कि Midgard Serpent हो सकता है, क्योंकि ये मॉन्स्टर देखने में वैसा ही लग रहा है। वैसे तो Midgard Serpent भी कम पावरफुल नहीं है बट शायद तक उसका भी पावर डाउन कर दिया जाए जैसे फेनरिस वुल्फ का किया गया था थॉर रैग्नारोक के अंदर, ताकि उसको मूवी के अंदर फिट किया जा सके। इसके बाद बात करें Doctor Strange Multiverse of Madness के टॉय की, तो बॉस ट्रेलर में दिखने वाला ये मॉन्स्टर स्ट्रेंज जो डार्क मैजिक को यूज करेगा वो उसका टॉय हमें देखने को मिल चुका है और इसमें डॉक्टर स्ट्रेंज लिखा हुआ है, जबकि डिफेंडर स्ट्रेंज के टॉय में डिफेंडर स्ट्रेंज लिखा हुआ है, वहीं हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज के टॉय में डॉक्टर स्ट्रेंज ही लिखा गया है। तो ऐसा हो सकता है कि जैसा कि मैंने अपने Theories वीडियो में बताया था कि डॉक्टर स्ट्रेंज वांडा को हराने के लिए वांडा के बॉडी स्विच वाले ट्रिक को ही अपनाएंगे शायद तक मूवी के अंदर, वो सच हो। एज हमें ये तो पता है कि ये बॉडी डिफेंडर स्ट्रेंज की है, बट क्या उसको डिफेंडर स्ट्रेंज ही उसको कंट्रोल कर रहे हैं ये हमें नहीं पता। प्लस जहां पे डॉक्टर स्ट्रेंज का ये वेरिएंट नटराज पोज देकर काली शक्तियों को यूज कर रहा है, वैसे ही बैकग्राउंड में वोंग भी स्ट्रेंज को आवाज लगाता है और ये वोंग हमारी दुनिया का है, तो ये अगर किसी को आवाज लगाएगा तो मोस्ट प्रोबेबली वो हमारा डॉक्टर स्ट्रेंज ही होगा। तो शायद तक यहाँ पर ये जो नटराज पोज में हमें डॉक्टर स्ट्रेंज का वेरिएंट देख रहा है, इसके अंदर हमारे डॉक्टर स्ट्रेंज का एस्ट्रल फॉर्म हो। अगर इन डेप्थ इसके बारे में जानना है तो आप हमारी breakdown वीडियोस देख सकते हैं, उसमें आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। बाय the way, यहाँ जो मूर्ति लगी हुई है वो डॉक्टर स्ट्रेंज को सुप्रीम स्ट्रेंज का दर्जा दिया गया है, एज उसका टॉय हमें देखने को मिल चुका है। इसके अलावा टॉयज में हमें एक नया कैरेक्टर देखने को मिला है जो कि शायद तक वोंग की गर्लफ्रेंड होगी, जिसका नाम सारा है। अब बात करें Wolverine के multiverse of madness में होने की, तो बहुत सोर्सेस की माने तो इस मूवी के अंदर Wolverine गारंटीड होंगे, लेकिन उसको ह्यूज जैकमैन प्ले नहीं करेंगे। प्लस पैट्रिक स्टीवर्ट ने भी ये कंफर्म कर दिया है कि doctor strange 2 के ट्रेलर में जो आवाज थी वो उनकी ही थी। अब बात करें कुछ अपडेट्स की जो कि डीसी से आ रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले तो यही आता है कि एरोवर्स के अंदर जो Joker हमें दिखने वाला है Batgirl सीरीज के अंदर, उसकी इमेज लीक हो चुकी है, जो कि कुछ इस तरह दिखेंगे, जो कि टीवी शो के हिसाब से काफी ठीक है। वहीं बात करें बड़े पर्दे की, तो उसमें इटर्नल्स में ड्रूइग का रोल प्ले करने वाले एक्टर बैरी द Batman में Joker का रोल अदा करने वाले थे, लेकिन शायद तक उनका जो सीन था उसको हटा दिया गया, जिसको डायरेक्टर साहब ने बोला है कि मूवी रिलीज होते ही रिलीज कर देंगे। अब यहाँ ये तो कंफर्म नहीं किया गया कि Joker के सारे रोल को द Batman से हटा दिया गया है या फिर उस सीन को हटा दिया गया है जहां पे रिडलर और Joker एक ही जगह रहते हैं। Batgirl मूवी के बिहाइंड द सीन में हमें एक वैन नजर आती है जिसमें स्टैग इंडस्ट्रीज लिखा हुआ रहता है, जिसके मालिक हमें वंडर वुमन 84 में देखने को मिले हैं, तो ये एक तरह से उसका रेफरेंस हो सकता है। लेकिन वीडियो को खत्म करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि एलिजाबेथ ओल्सन से बात चल रही है शायद तक सात साल के कॉन्ट्रैक्ट के लिए, मतलब कि अगले सात साल तक मार्वल के अंदर हमें Elizabeth Olsen as Scarlet Witch देखने को मिलेगी। साथ ही साथ शायद तक multiverse of madness के अंदर उनकी बहन भी हमें एज स्कारलेट विच या फिर कहें वांडा के वेरिएंट के रूप में दिख सकती है। वहीं बात करें डॉन चीडल की, जिसको आप वॉर मशीन के नाम से जानते हैं, वो हमें सीक्रेट इन्वेजन में शायद तक दिख सकते हैं एज एक फोटो सामने आई है जिसमें उनकी तस्वीर न्यूज़पेपर में छपी हुई दिख रही है। हो सकता है ये सिर्फ एज अ रेफरेंस हो या फिर ऐसा भी हो सकता है कि वो उस सीरीज के अंदर हमें दिखे। I know इस वीडियो में बहुत कम अपडेट्स हैं और ये अपडेट वाला वीडियो बहुत समय बाद आया है, लेकिन आप निश्चिंत रहिए क्योंकि इस मंथ आप लोगों को बहुत ही धाकड़ धाकड़ वीडियोस देखने को मिलने वाले हैं और उसी की प्रिपरेशन के लिए थोड़ा सा यहाँ पे शेड्यूलिंग का इशू हो गया था।
सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। कैसा लगा आज का ये वीडियो आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइएगा, और, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.